Welcome to Frontage International Education System, where satisfaction exceeds your expectation. अंग्रेजी शिक्षा के क्षेत्र में एक अनोखा पहल। आज का हमारा टॉपिक है Is /are am about to. तो आइए जानते हैं Is /are am about to के बारे में। पहचान, क्रिया ने प्लस क्रिया ने प्लस को प्लस है हो हूँ, या क्रिया ने प्लस ही प्लस वाला वाली वाले प्लस है हो हूँ। ये सिक्स स्ट्रक्चर्स को आगे डिटेल्स में देखते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे। Structure number one, subject plus is are am plus about to plus V one plus R W. तो आइए सेंटेंस को देखते हैं। गाड़ी खुलने खुलने को है या गाड़ी खुलने ही वाली है, ये दोनों सेंटेंस का एक ही इंग्लिश होगा, the train is about to start. इसी प्रकार जाने जाने को है, खाने खाने को है, पीने पीने को है, सोने सोने को है, मुस्कुराने मुस्कुराने को है, दौड़ने दौड़ने को है, हंसने हंसने को है, जाने ही वाला है, खाने ही वाला है, पीने ही वाला है। इस तरह से आप अपने अनुसार यूज करते रहें। ये Is /are am का नीचे नोट्स है, आप देख लें। तो चलिए देखते हैं आगे। ये नेगेटिव सेंटेंस है, यानी सेंटेंस में नहीं रहने पे Is /are am not का यूज। जैसे गाड़ी खुलने खुलने को नहीं है, the train is not about to start. इसी प्रकार जाने जाने को नहीं है, खाने खाने को नहीं है, पीने पीने को नहीं है, जाने ही वाला नहीं है, पीने ही वाला नहीं है। आप इस तरह के नेगेटिव सेंटेंस को यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं आगे। ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यानी हिंदी में क्या रहने पे इंग्लिश में Is /are am पहले यूज। जैसे क्या गाड़ी खुलने खुलने को है, is the train about to start. इस प्रकार के इंट्रोगेटिव सेंटेंस को भी आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं आगे। ये इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस है, यानी क्या नहीं रहने पे Is /are am subject not का यूज। जैसे क्या गाड़ी खुलने खुलने को नहीं है, is the train not about to start. इस प्रकार के इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं आगे। ये इंट्रो स्ट्रक्चर नंबर फाइव है I W. I W का मतलब होता है इंट्रोगेटिव वर्ड, कब, क्यों, कैसे, कहाँ, किसी एक को रख करके सेंटेंस का यूज। जैसे गाड़ी क्यों खुलने खुलने को है, why is the train about to start. इस तरह के interrogative sentence with interrogative word को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं आगे। ये interrogative negative sentence with interrogative word है, जैसे गाड़ी क्यों खुलने खुलने को नहीं है, why is the train not about to start. तो इस तरह के interrogative negative sentence with interrogative word को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं इससे जुड़े सम एग्जाम्पल्स को। मैं स्टेशन जाने जाने को हूँ क्योंकि मेरे पिताजी दिल्ली दिल्ली से आने ही वाले हैं। I am about to go to the station because my father is about to come from Delhi. वर्षा होने होने को है, मैं भीगने ही वाला हूँ। It is about to rain, I am about to wet. मेरी माँ खाना बनाने ही वाली है क्योंकि मैं खाना क्योंकि मैं खाने खाने को हूँ। My mother is about to cook food because I am about to eat. वह वादा निभाने निभाने को है और मैं उसे भूलने ही वाला हूँ। She is about to fulfil promise and I am about to forget her. कोई डाउट हो तो कमेंट करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। Thanks for watching, have a nice day.